आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question हमारे पास in the standard form of quadratic polynomial a x square plus b x plus c, a comma b and c, इनके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए quadratic polynomial हमारे पास जो होता है a x square plus b x plus c, ठीक है, ये सिंपल मैंने इसको एफ एक्स से डिनोट कर लिया। तो देखो यहाँ अगर हम बात करें मेन कंडीशन क्या है, एक तो आपके पास एक्स स्क्वायर की टर्म होनी चाहिए हमेशा, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर की टर्म आपके पास कब होगी, जब ए कैसा हो, नॉन जीरो। अगर ए हमारे पास यहाँ पर जीरो हो गया तो फिर आपके पास ये जो एक्स स्क्वायर वाली टर्म है ये तो हट ही जाएगी, और एक्स स्क्वायर वाली टर्म अगर हमारे पास हट गई तो ये quadratic polynomial नहीं होगा, ठीक है। ये हमने बता भी दिया, ये आपके पास क्या चल रहा है, ये चल रहा है quadratic polynomial, ठीक है। ये दिखा आपने यहाँ पर quadratic polynomial, क्लियर। अब साथ में हम बात करें किसके लिए, बी और सी के लिए। तो देखो बी और सी जो है हमारे पास ये तो कुछ भी हो सकता है, बस कैसा होना चाहिए, रियल नंबर्स होना चाहिए। B comma c belongs to real number, ठीक है। तो बिलोंग्स टू रियल नंबर, अगर रियल नंबर के सेट की हम बात करें तो रियल नंबर का सेट हमारे पास कैसा होता है, तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच के जितने भी नंबर्स होते हैं वो सभी क्या होते हैं, रियल नंबर्स होते हैं। तो बी और सी तो हमारे पास कैसा होना चाहिए, कोई भी रियल नंबर हो, इनमें से कोई जीरो हो, एक जीरो हो या दोनों जीरो हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ए जो है वो एक ऐसा होना चाहिए नॉन जीरो रियल नंबर, ठीक है। जीरो के अलावा ये कोई सा भी रियल नंबर आपके पास हो, ठीक है। ये बता भी सकते हैं आप यहाँ पर, एक ऐसा a not equal to zero and a belongs to R, ठीक है। तो ये कंडीशन हमारे पास होगी। अब देख लेते हैं ऑप्शन में क्या करेक्ट है। ऑल आर रियल नंबर्स, तो बात तो सही है, सभी रियल नंबर्स होने चाहिए, लेकिन एक कंडीशन और है, वो है कि ए जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये इनकरेक्ट हुआ। सेकंड है ऑल आर रेशनल नंबर्स, तो ये भी आपके पास करेक्ट ही है, पर रेशनल नंबर्स में अगर हम बात करें तो आपके पास ए जो है वो नॉन जीरो नहीं होना चाहिए। अभी इस, इस हिसाब से अगर हम बात करें तो इसके हिसाब से तो ए भी जीरो हो सकता है, ठीक है, तो ए जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये भी रॉन्ग ऑप्शन हो गया। थर्ड ऑप्शन में बोला हुआ है a is non zero real number and b and c are any real number, ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। क्लियरली बोला हुआ है कि ए जो है वो नॉन जीरो है, देख लो कंडीशन है ए जो है वो नॉन जीरो होना चाहिए, क्योंकि अगर ए जीरो हो गया तो फिर ये quadratic polynomial ही नहीं रहेगा। और बी और सी कैसा होना चाहिए, रियल नंबर। और फोर्थ ऑप्शन तो बिल्कुल इनकरेक्ट है, इंटीजर्स बोला हुआ है, तो इंटीजर्स की तो बात ही नहीं चल रही है ना, रियल नंबर्स होने चाहिए और ए कैसा होना चाहिए, नॉन जीरो रियल नंबर होना चाहिए। तो ओनली यहाँ पर आपके पास ऑप्शन नंबर थर्ड ही क्या है, करेक्ट ऑप्शन है, क्लियर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।